फिर वो भूत रामलाल के शरीर के अंदर चला गया और वो दोनों एक साथ गांव की तरफ चल पड़े। रामलाल अपने घर पहुंचता है।
ए कमला, कहाँ है तू? जल्दी से मेरे लिए खाना लेके आ, मुझे बहुत भूख लगा है।
अरे हिम्मत तो देखो इसका, मुझसे इतना ऊंची आवाज में बात कर रहा है। अभी तो छोड़, तुझे आज खाना ही नहीं दूंगी।
मुझे गुस्सा मत दिला, जल्दी से खाना लेके आ, नहीं तो मैं तुझे ही कच्चा खा जाऊंगा।
तेरी इतनी हिम्मत, रुक तुझे अभी सबक सिखाती हूँ। कमला एक डंडा लेकर रामलाल की तरफ बढ़ता है। जैसे ही वो उसे पीटने जाती है, तभी रामलाल के अंदर का भूत गुस्से से उसकी गला दबा देता है। अरे मर गई रे, कोई मुझे बचाओ, ये तो मुझे आज मार ही देगा।
आज तुझे बचाने वाला कोई नहीं है। तूने मुझे खाना देने से इनकार कर दिया, तो अब तुझे ही मैं खाऊंगा। <laughs>
मैं कहती हूँ छोड़ दे मुझे, इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा। अरे कोई मुझे बचाओ। तभी रामलाल का दोस्त गोपाल उसके घर के सामने से गुजर रहा था। इतना आवाज सुनकर वो रामलाल के घर के तरफ गया। अरे रामलाल के घर में इतना शोर क्यों है? मुझे जाकर देखना चाहिए। जैसे ही गोपाल रामलाल के घर गया, वो ये सब देखकर चौंक जाता है। अरे भाई रामलाल, ये क्या कर रहे हो तुम? अपनी बीवी का गला क्यों दबा रहे हो?
मुझे बहुत भूख लगा है और इसने मुझे खाना देने से इनकार कर दिया, इसीलिए अब मैं इसे ही खाऊंगा।